नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। Vidhansabha budget सत्र का दूसरा दिन। मध्य प्रदेश विधानसभा के बजट सत्र के दूसरे दिन राज्यपाल मंगूभाई पटेल के अभिभाषण पर चर्चा का दिन है। इस दौरान किसानों के मुद्दे पर विपक्ष ने हंगामा कर दिया। इससे पहले ही विपक्ष ने कह दिया था कि हम शिवराज सरकार से 18 साल का हिसाब मांगेंगे। मध्य प्रदेश विधानसभा के बजट सत्र का आज दूसरा दिन है। राज्यपाल मंगूभाई पटेल के सोमवार को हुए अभिभाषण पर चर्चा हो रही है। मध्य प्रदेश के सरकारी और प्राइवेट स्कूल्स में पांचवी आठवीं की परीक्षा बोर्ड ही होगी। प्रदेश के मिडिल एवं प्राइमरी स्कूल्स में पांचवी और आठवीं कक्षा की परीक्षा को लेकर बनी पशुपेश की स्थिति अब स्पष्ट हो गई। राज्य शिक्षा केंद्र के संचालक धनराजू एस ने परीक्षा की जानकारी देते हुए कहा कि सीबीएसई और एससीएसई स्कूल्स को छोड़कर प्रदेश में संचालित होने वाले सभी सरकारी, प्राइवेट और मदरसा बोर्ड में पांचवी एवं आठवीं कक्षा की परीक्षा बोर्ड की ही होगी। सरकार आज बताएगी प्रदेश में कितनी बड़ी प्रति व्यक्ति आय, कितने बड़े रोजगार के अवसर। प्रदेश में पिछले एक साल में प्रति व्यक्ति आय कितनी बढ़ी, ये सरकार आज विधानसभा में प्रस्तुत होने वाले आर्थिक सर्वेक्षण में बताएगी। साथ ही ये भी बताया जाएगा कि रोजगार के अवसर कितने बढ़े, रोजगार कार्यालयों में पंजीकृत बेरोजगारों की संख्या कितनी है और औद्योगिक विकास की दर क्या रही। योजना आर्थिक सांख्यिकी विभाग के अधिकारियों ने बताया कि आर्थिक सर्वेक्षण में प्रदेश की आर्थिक स्थिति, राज्य के सकल घरेलू उत्पाद की स्थिति, प्रति व्यक्ति आय, प्रदेश के ऊपर ऋण, कृषि व औद्योगिक विकास, रोजगार के साथ सरकार की प्रमुख योजनाओं की स्थिति की जानकारी दी जाएगी। पेंशनर्स को होली से पहले तोहफा, महँगाई भत्ते में पांच परसेंट वृद्धि, प्रस्ताव को मंजूरी। मध्य प्रदेश गृह निर्माण एवं अधोसंरचना मंडल के पेंशनर्स के लिए खुशखबरी है। मंडल ने पेंशनर्स की महँगाई राहत में पांच फीसदी की वृद्धि की है। इसके बाद महँगाई राहत बढ़कर राज्य के पेंशनर्स के समान तैंतीस फीसदी हो गई है। ये एक अप्रैल 2023 से लागू होगी। इसका लाभ पंद्रह सौ से ज्यादा पेंशनर्स को मिलेगा। मार्च में फिर बदलेंगे मौसम के मिजाज, तापमान में उतार चढ़ाव, छाएँगे बादल। मार्च में एक बार फिर मध्य प्रदेश का मौसम बदल सकता है, क्योंकि आज सक्रिय होने वाले पश्चिमी विक्षोभ से हिमालय में बारिश और बर्फबारी की गतिविधि तेज होने का अनुमान है। एमपी मौसम विभाग के मुताबिक कई जिलों में तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जा सकती है। फरवरी के आखिरी दिन तेज गर्मी पड़ने के आसार हैं, लेकिन मंगलवार को सक्रिय होने वाले पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से दो तीन मार्च को प्रदेश में बदलाव देखने को मिलेगा। बादल छाएँगे और पश्चिमी हवा चलेगी, कहीं कहीं बूंदाबांदी हो सकती है। खुले जंगल में इस हफ्ते ही छोड़े जा सकते हैं एल्टन और फ्रेडी चीता। नामीबिया से लाए गए चीतों को जंगल में छोड़ने का निर्णय हो गया है। मार्च के पहले सप्ताह में ही खुले जंगल में पहले दो चीतों को छोड़ा जाएगा। जिन्हें खुले जंगल में छोड़ा जाएगा वो भाई हैं, उनके नाम एल्टन और फ्रेडी हैं। हालाँकि अभी दिन तय नहीं हुआ है।
एमपीपीईबी उम्मीदवारों के लिए बड़ी खबर। एमपीपीईबी उम्मीदवारों के लिए महत्वपूर्ण सूचना है। मध्य प्रदेश में एक लाख से अधिक शासकीय पदों को भरा जा रहा है। इसके लिए अक्टूबर 2022 से प्रक्रिया शुरू कर दी गई थी। वहीं हजारों पदों को भरने के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। कई पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा का आयोजन भी किया जा चुका है। इसी बीच मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल के द्वारा एक बार फिर से परीक्षा के लिए रिक्त पदों की संख्या में वृद्धि की गई। इंदौर में एक मार्च से महंगा होगा दूध, दो रुपए बढ़ेंगे दाम। इंदौर में एक मार्च से दूध के भाव में दो रुपए प्रति लीटर की बढ़ोतरी होगी। निजी दूध विक्रेताओं ने दूध के दाम में बढ़ोतरी का ऐलान किया। बंदी में अट्ठावन रुपए प्रति लीटर, जबकि दुकानों पर दाम साठ रुपए प्रति लीटर रहेंगे। पशुधन, खली, भूसा आदि के दाम बढ़ने से मध्य प्रदेश दुग्ध व्यवसायी संघ ने दूध के दाम बढ़ाने का निर्णय किया। kamalnath बोले, मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने पर महिलाओं को प्रतिमाह देंगे भत्ता। नवंबर में होने वाले मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए शिवराज सरकार का मास्टर स्ट्रोक मानी जा रही मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना की काट में कांग्रेस निश्चित भत्ता योजना प्रस्तुत करेगी। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष kamalnath ने सोमवार को मीडिया से चर्चा में कहा कि सरकार में आने पर हम महिलाओं को भत्ता देंगे। हालांकि ये कितना होगा इसका खुलासा नहीं किया गया है। इंदौर वासियों के लिए गुड न्यूज, इस दिन से रेलवे देगा ये खास सुविधा। मध्य प्रदेश के जिले इंदौर से फिर कई शहरों की एयर कनेक्टिविटी बढ़ रही है। 26 मार्च से इंदौर से शिरडी और उदयपुर के लिए नई उड़ान शुरू हो रही है। इंडिगो एयरलाइंस ने दोनों शहरों के लिए बुकिंग भी शुरू कर दी। इंदौर से दोनों शहरों के लिए अब रोज उड़ान की सुविधा मिलेगी। ढाई साल पहले शिरडी और उदयपुर के लिए इंदौर से सीधी उड़ानें संचालित हो रही थीं, लेकिन लॉकडाउन के बाद दोनों शहरों के लिए उड़ानें बंद हो गई थीं। इंदौर से काफी लोग शिरडी दर्शन के लिए जाते हैं।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।